नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग, राधे राधे। आ जाइए, फटाफट कर दीजिए शेयर क्लास को अपने दोस्तों के लिए। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर के आ रहे हैं, राष्ट्रपति RAS grade second, grade first, REET, TET, BDO, तमाम प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है टॉपिक। सो दोस्तों चलते हैं हम बिना टाइम बर्बाद किए। तो राष्ट्रपति पर देखिएगा, पहला ही क्वेश्चन है आपके सामने। देखो दोस्तों, ये वो क्वेश्चन है जो एग्जाम में आए हुए हैं, वो क्वेश्चन है जो एग्जाम में आए हुए हैं। इसलिए क्या है, अगर कोई भाषा शैली आपको लग रही है कि सर ये कठिन है, तो फिर आप क्या करोगे, उस प्रश्न को समझने की कोशिश करोगे और फिर भी समझ में नहीं आया तो आप मेरे को कमेंट करके बताओगे कि सर क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। क्योंकि ये क्वेश्चन वो हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं और मैंने एज it is बिना किसी छेड़छाड़ के आपके सामने प्रस्तुत किए हैं, ठीक है। तो भारत के तो निम्नांकित में से किस प्रकार के प्राधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त है? तो ये देखिएगा दोस्तों, कैसे प्राधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त हैं, बताइए साहब। वास्तविक और लोकप्रिय है क्या? औपचारिक और विधिक है क्या? राजनीतिक और नाम मात्र का है क्या? संवैधानिक और नाम मात्र का है क्या? नीचे दिए कूटों से सही उत्तर चुनिए, बताओ साहब। तो डोली आ गई है, जगदीश आ गया है, कनिष्क आ गया है, तो फटाफट बताइए, आज एक ही चैनल पर है क्या? तो फटाफट जवाब दीजिए बच्चों, कर दो माहौल को लाइटली। सबको नमस्कार, गुड इवनिंग, दूर से ही खुश रहो, सिलेक्शन बाबा। बताइए फटाफट। हाँ जी, उत्तर दो without wastage of time. Answer will be, एक तो संवैधानिक, कौन सा है? संवैधानिक, और दूसरा कौन सा है? संवैधानिक और औपचारिक है। तो दो और चार, उत्तर आएगा डी। देखो दोस्तों, ये औपचारिक भी है और क्या है, ये संवैधानिक भी है।
अब यहाँ पर थोड़ा से नाम मात्र का देख लेना, क्योंकि भारत का राष्ट्रपति ब्रिटेन के सम्राट के समकक्ष है और जो ब्रिटेन का जो सम्राट है दोस्तों वो नाम मात्र का है। अगर इन दोनों में से एक का चयन करना पड़े इन दोनों में से, तो ध्यान रखना हम संवैधानिक का चयन करेंगे। किसका चयन करेंगे? संवैधानिक का। तो ध्यान रहे ये वास्तविक और लोकप्रिय होती है मंत्रिपरिषद। ये तो कौन होती है? मंत्रिपरिषद होती है साहब, और मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री, तो ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। और राजनीतिक और नाम मात्र का इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि राष्ट्रपति का जो पद है वो संवैधानिक पद है, और ध्यान रहे दोस्तों ये संवैधानिक पद दल विशेष से जुड़ा हुआ नहीं है, राजनीतिक रूप से प्राय तटस्थ व्यवहार करता है, ठीक है। तो लेखराम मीणा, ओहो, जयराम यादव, कमलेश, सीमा, रेणु मीणा, सबको नमस्कार। सीमा हाथीवाल, राम राम भाई सीमा, जयराम यादव, वेद प्रकाश राव, बहुत बढ़िया। तो आप सब लोग आ चुके हो और आगे हम मामले को आगे बढ़ा ही रहे हैं। तो प्रश्न संख्या चलते हैं दो की तरफ। जैसा कि आपको पता है ये वो प्रश्न है जो एग्जाम में आए हुए हैं, तो इसलिए आप थोड़ा समझ समझ करके जवाब दीजिए। बहुत बढ़िया, आप सब लोग खुश रहिए, सिलेक्शन बाबा, और देखिए आगे बढ़ते हुए अपने मित्रों को शेयर कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को सूचना भेजो और लाइक ज़रूर करो, चैनल को सब्सक्राइब भी करो, ठीक है। आप लोग देख लेते हो और उसमें बटन सा होता है, बटन को दबाया करो, लाइक थंब सा होता है उसको भी दबाया करो, ठीक है, हमें अच्छा लगता है। संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत संघ की कार्यपालिका शक्तियां राष्ट्रपति में निहित हैं? यह भी अनुच्छेद अभी एग्जाम में भी आया था राजस्थान में, आपको पता होना चाहिए, ये आता ही रहता है, ठीक है। तो बताइए, सबको नमस्कार है। हर्षवर्धन बिल्कुल, संदीप स्वामी बिल्कुल, कमलेश जोशी जी ओहो नमस्कार, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, लक्ष्मी भोरीवाल बहुत बढ़िया, मनोज मोनू शर्मा बहुत बढ़िया, Rekha Chanda good, very good, good evening बिल्कुल, शिवपाल सिंह गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार परफॉर्मेंस है आप लोगों की। बताइए, वेद प्रकाश जी का उत्तर आ गया, हर्षवर्धन का भी आ गया, बहुत बढ़िया, हर्षवर्धन अमृता का भी आ गया, कमलेश जोशी जी गुड, बहुत बढ़िया। आप सब लोगों का प्लेटफॉर्म पर, डिजिटल चैनल पर हार्दिक स्वागत है मित्रों। इसका उत्तर सी बिल्कुल सही है, टकाटक सही है, बिल्कुल शानदार, जबरदस्त। 53 अनुच्छेद तिरपन क्या कहता है? देखो बात करते हैं संघ सरकार की संघ सरकार की कार्यपालिका शक्तियां राष्ट्रपति में निहित हैं। एक तो ये बात करता है कार्यपालिका का, ये तो है तिरपन फर्स्ट और एक है तिरपन सेकंड। राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का, जल थल वायु, तीनों सेनाओं का सुप्रीम कमांडर होता है। तीनों सेनाओं का क्या होता है? सुप्रीम कमांडर होता है। और ये प्रावधान हमने किस देश से लिया है? ये प्रावधान हमने लिया है अमेरिका से। कहां से लिया है ये प्रावधान? अमेरिका से। शिल्पा बिल्कुल बहुत बढ़िया, शशि चौधरी गुड इवनिंग, शाबाश, बहुत बढ़िया आप लोग सब। जगदीश शर्मा वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश। तो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सब लोगों का उत्तर आ चुका है। मैं प्रश्न को आगे बढ़ा देता हूं, प्रश्न संख्या तीन की तरफ। देखो दोस्तों, ये वो क्वेश्चन है जो एग्जाम में आए हुए हैं, इसलिए समझने की कोशिश करो और आराम से आंसर दीजिए। बहुत बढ़िया, ठीक है। चलो साहब, प्रश्न संख्या तीन की तरफ बढ़ रहे हैं। भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता। क्या नहीं देता? अधिकार नहीं देता। तो किसका अधिकार नहीं देता देखते हैं। प्रधानमंत्री की नियुक्ति बिल्कुल साहब अनुच्छेद पिचहत्तर एक में होती है साहब, ये तो है। राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति यही नहीं है। रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांडर अनुच्छेद तिरपन दो की भाषा है ये। देश के किसी विभाग में आपातकालीन स्थिति लागू करने का अधिकार ये अनुच्छेद तीन सौ बावन की भाषा है, ठीक है। तो इसका उत्तर आएगा बी, राज्यों के मुख्यमंत्री अनुच्छेद एक सौ चौसठ एक में मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है। कौन करता है? राज्यपाल द्वारा होती है साहब मुख्यमंत्री की नियुक्ति। तो इसका उत्तर आएगा बी। बहुत बढ़िया, आप सब लोगों ने सही जवाब दिया। लेकिन अगर किसी बच्चे पर से गलती से हो भी गई है, जैसे अवनी वगैरह से हो गई है, तो ध्यान रहे, ये प्रश्न ध्यान रखने लायक है, तो ऐसी गलती नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हर गलती की सजा होती है। क्या होती है हर गलती की? सजा होती है। और आपको मैं नहीं चाहता कि ये समय दोबारा सजा दे, एक बार दे चुका है। प्रश्न संख्या चार, प्रश्न संख्या चार की तरफ देख लीजिए। आपातकाल में आपको हर गलती की सजा का मतलब नेगेटिव मार्किंग होती है। शीर सिंह राजपूत नमस्कार भैया, हर गलती की क्या सजा है? नेगेटिव होता है, ध्यान रखना। क्योंकि अब REET पात्रता परीक्षा रह गई है, आरएस में भी नेगेटिव है, बीडीओ में भी नेगेटिव है, मेंस में, पटवारी में भी नेगेटिव है और सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड में भी नेगेटिव है। तो हर गलती की यहाँ सजा मिलेगी अब, है ना। तो आपातकाल में किसी राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है। बताओ कौन बढ़ाएगा? एक बार बढ़ी भी है, कोई बात नहीं शेर सिंह, कोई बात नहीं। जगदीश मीणा जी बहुत बढ़िया, स्वागत है आपका। चलिए बताइए, ये तो उत्तर मेरे हिसाब से आ ही जाना चाहिए। आपातकाल में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा द्वारा लोकसभा और विधानसभा कार्यकाल बढ़ा भी गया, बढ़ाया भी गया था, आपको याद होगा। बताइए साहब। गुड, बहुत बढ़िया, सही जवाब, संसद द्वारा। बिल्कुल साहब, अनुच्छेद तीन सौ बावन ये बात साफ साफ कहता भी है साहब। ये बात अनुच्छेद तीन सौ बावन का है साहब, बहुत बढ़िया। उन्नीस सौ छिहत्तर में कार्यकाल बढ़ाया गया था, कौन संविधान संशोधन? बयालीसवें में। उस टाइम पर पांचवी लोकसभा थी। कौन सी लोकसभा थी? पांचवी लोकसभा। आप देखो सारी लोकसभाओं का कार्यकाल याद रख लो। पहली लोकसभा उन्नीस सौ बावन में, दूसरी लोकसभा उन्नीस सौ सत्तावन में, तीसरी लोकसभा उन्नीस सौ बासठ में, चौथी लोकसभा उन्नीस सौ सड़सठ में, ठीक है, पांचवी लोकसभा उन्नीस सौ इकहत्तर में, यही है सबसे बड़ी लोकसभा। छठवीं लोकसभा उन्नीस सौ सतहत्तर में, सातवीं लोकसभा उन्नीस सौ अस्सी में, आठवीं लोकसभा उन्नीस सौ चौरासी में, इसी में कांग्रेस को सबसे ज़्यादा चार सौ पंद्रह सीट मिली थी। नौवीं लोकसभा उन्नीस सौ नवासी में, दसवीं लोकसभा उन्नीस सौ इक्यानवे में, देखो नौ और एक दस, फिर ग्यारहवीं लोकसभा उन्नीस सौ छियानवे में, बारहवीं लोकसभा उन्नीस सौ अट्ठानवे में, तेरहवीं लोकसभा उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो ये देखो बारहवीं लोकसभा जो सबसे छोटी है। फिर चौदहवीं लोकसभा दो हज़ार चार में, पंद्रहवीं लोकसभा दो हज़ार नौ में, सोलहवीं लोकसभा दो हज़ार चौदह में, सत्रहवीं लोकसभा दो हज़ार उन्नीस में। ये लो साहब, अब तक सत्रह ही लोकसभा बनी है। तो आपको ये बात पता होनी चाहिए। ये रही पांचवी लोकसभा उन्नीस सौ छिहत्तर में, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा और विधानसभा का कार्यकाल पांच वर्ष से बढ़ाकर छह वर्ष किया गया था। तो जम्मू कश्मीर का संविधान अलग था मित्रों। जम्मू कश्मीर का मैटर आपको पता होना चाहिए, जम्मू कश्मीर का संविधान अलग था, इसलिए जम्मू कश्मीर ने इसके साथ दोबारा संशोधन कर लिया। लेकिन उन्नीस सौ अठहत्तर में आपको पता होना चाहिए चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था नाइनटीन सेवेंटी एट में, और उसमें लोकसभा और विधानसभा कार्यकाल वापस कितना किया गया? पांच वर्ष किया गया। लेकिन जम्मू कश्मीर एकमात्र विधानसभा है जिसने दोबारा से अपने संविधान में संशोधन नहीं किया और पुनः कार्यकाल कितना रहा? छह वर्ष ही रहा। लेकिन दो हज़ार उन्नीस में जम्मू कश्मीर राज्य का दर्जा खत्म और जम्मू कश्मीर का संविधान भी खत्म कर दिया गया। अब जम्मू कश्मीर विधानसभा तो रहेगी, लेकिन उसका कार्यकाल पांच वर्ष रहेगा। कितना रहेगा? पांच वर्ष। इतनी जानकारी हमें इस प्रश्न से मिल जाती है मित्रों। क्वेश्चन नंबर पांच देखते हैं।
राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान करने के लिए पात्र नहीं होता है। आपको पता है राष्ट्रपति का जो निर्वाचक मंडल है वो है अनुच्छेद चौवन में। राष्ट्रपति का जो निर्वाचक मंडल है वो अनुच्छेद चौवन में, और राष्ट्रपति के निर्वाचन में जनता भाग नहीं लेती, इसलिए अप्रत्यक्ष चुनाव होता है और कॉलेजियम द्वारा किया जाता है, जिसमें लोकसभा, राज्यसभा यानी संसद के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं और विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। तो ये ध्यान रखना, यही राष्ट्रपति का कॉलेजियम है। अब यहाँ पर देखते हैं, राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान करने के लिए पात्र नहीं होता यदि वह स्वयं प्रत्याशी होता है, उसे राज्य विधानमंडल के निचले सदन में अपना बहुमत सिद्ध करना शेष हो, वह राज्य विधानमंडल में उच्च सदन का सदस्य हो, वह राज्य विधानमंडल में निम्न सदन का सदस्य हो। देखो दोस्तों, ये प्रश्न आया हुआ है, बहुत अच्छा सवाल है। बिल्कुल कृष्णा गुजर नमस्कार भैया, बिमला कुमावत बहुत बढ़िया, संजना जाखड़ बहुत बढ़िया, कुंवर सिंह गुजर बहुत बढ़िया, गजानंद मीणा बहुत बढ़िया। चलो साहब नमस्कार आप लोगों के लिए, वेरी गुड। अब देखो इस प्रश्न का जो उत्तर आएगा वो आएगा सी। क्यों? क्योंकि राज्य विधानमंडल में उच्च सदन होता है विधान परिषद, और विधान परिषद ध्यान रहे राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेती। जो मुख्यमंत्री है ना, मुख्यमंत्री ये विधान परिषद का सदस्य भी हो सकता है बीपी का। अभी आपको पता होना चाहिए आदित्यनाथ योगी जी विधान परिषद के ही सदस्य थे यूपी में, जो सीएम थे। आपको पता होना चाहिए उद्धव ठाकरे जो महाराष्ट्र के सीएम है वो भी विधान परिषद के ही मेंबर है, और विधान परिषद का सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में भाग को नहीं लेवे, नहीं लेगा। तो इसका उत्तर आएगा सी। इसके बाद दोस्तों प्रश्न संख्या छह की तरफ बढ़ रहा हूं मैं। आप देखिए आपका सवाल गलत क्यों हुआ? गलत नहीं होना चाहिए, हमें अपनी कमजोरियों को अभी से दूर करना होगा। हम तभी सफल हो सकते हैं दोस्तों जब हम सफल होना चाहें, और सफल होने के लिए एक ही चीज़ है और वो है आपकी मेहनत, लगन और समर्पण। आपको सरकारी नौकरी लगने से कोई नहीं रोक सकता, बशर्ते आप में वो जज्बा बना रहना चाहिए। आप यहाँ पर जुड़े हुए प्लेटफॉर्म पर तो निश्चित रूप से आपको उचित मार्गदर्शन मिलेगा। विषय विशेषज्ञों के मार्गदर्शन में आप निश्चित रूप से सफलता प्राप्त करोगे, लेकिन सफलता खैरात में नहीं मिलती। सफलता तब मिलती है जब आप सफलता के लिए कमर कस लेते हो।
ठीक है, और गलत हो जाने दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। गिरते हैं घुड़सवार मैदान जंग में, वो खाक क्या गिरेंगे जो घुटनों के बल चले, इसलिए डरना नहीं, डरना नहीं। ठीक है, भारत में राष्ट्रपति चुनाव के लिए चुनाव चुनाव मंडल के सदस्य होते हैं, वही निर्वाचक मंडल के। आए हुए सवाल है तो भाषा से हमने छेड़छाड़ नहीं की, वैसे आपको पता है हम छेड़छाड़ करते भी नहीं है, जैसा है वैसा कि वैसा आपके सामने अब देख लीजिए, अच्छा बुरा जो भी है। बताइए साहब। बहुत बढ़िया। लोकसभा के चुने हुए सदस्य, राज्यसभा के चुने हुए सदस्य, राज्य विधानसभा के चुने हुए सदस्य, राज्य विधान परिषद चुने हुए सदस्य, बताइए। गुड, बहुत बढ़िया। उत्तर है सी, एक दो तीन, इस विधान परिषद के सदस्य भाग नहीं लेते। ठीक है, बहुत बढ़िया, ये आपका सबका सही है, इसलिए आपके लिए हमारी तरफ से डिजिटल आशीर्वाद है। बहुत बढ़िया, गुड परफॉर्मेंस। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन संख्या सेवन की तरफ। ये देखिएगा, देख लीजिएगा, number seven on your screen. राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन राष्ट्रपति कार्यभार ग्रहण करेगा? यदि राष्ट्रपति भी नहीं है और उपराष्ट्रपति भी नहीं है तो कौन करेगा, बताइए साहब। गुड, बहुत बढ़िया। बलबीर सिंह जी आपका भी अभिनंदन है, बहुत बढ़िया। संतोष पूनिया, खुशी मीणा, रेखा, कृष्णा गुजर, बिमला कुमावत, परीक्षत गुजर, चंदा वर्मा, डोली ब्याडवाल, उर्मिला जाट, संतोष पूनिया, संजना जाखर, निकेश सेवक, नीलेश सेवक। ओहो, लंबे तेज तेज स्क्रीन चल रही है। गजानंद, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वीरेंद्र, बहुत बढ़िया, good, very good, very good. आप सब लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। लेकिन अगर इसमें यह जुड़ जाता संविधान के अनुसार, अब देखो संविधान क्या कहता है, अनुच्छेद सत्तर ये कहता है दोस्तों, अनुच्छेद सत्तर ये कहता है कि यदि राष्ट्रपति पद रिक्त हो जाए तो उपराष्ट्रपति, और उपराष्ट्रपति भी पद रिक्त हो जाए तो फिर ऐसी स्थिति में संसद निर्धारित करेगी, संसद द्वारा निर्धारण। और ध्यान रहे 1969 में ऐसा ही हुआ जब जाकिर हुसैन साहब का निधन हो गया, इस व्याख्या को सुन लो, और उपराष्ट्रपति बीवी गिरी जो कार्यवाहक राष्ट्रपति बने थे उन्होंने त्यागपत्र दे दिया।
और दोस्तों इस स्थिति यही हो गई, तब संसद ने 1969 में ये कानून बनाया कि जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद रिक्त हो जाएं तो संसद ने ये अधिकार दिया है सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को। अगर ये भी ना हो तो फिर सुप्रीम कोर्ट का वरिष्ठ जज। बिल्कुल साहब, कल्पना कंवार बहुत बढ़िया उत्तर है। रामकिशोर प्रजापति ऑनलाइन प्रणाम करूं हूं तो मैं भी आपको डिजिटल आशीर्वाद दे हूं। बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या एट, आठ, आहट देख लीजिए। भारतीय राष्ट्रपति के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देख लीजिए साहब, गलत मत करना, आप भले से 10 सेकंड ज्यादा लो पर नो रॉन्ग, गलत करने का नहीं। अजय चौधरी जी नमस्कार। ओहो फूफा जी धौलपुर राम राम साहब, बहुत बढ़िया। रामकिशोर प्रजापत बिल्कुल। मोहम्मद हिदायतुल्लाह जी वेरी गुड। रामकिशोर कह रहा है सर पहला ऐसा मुख्य न्यायाधीश हिदायतुल्लाह जी थे, बिल्कुल। ऋषिकेश भी गुड इवनिंग। सीमा चौधरी बहुत बढ़िया। जगदीश शर्मा का उत्तर आ चुका है भाई। तो निम्नलिखित कथनों पर विचार, विचार कीजिए साहब, इनमें से एक सही है, दो सही है, एक और दो सही है, एक दो तीन सही है, क्या सही है, एक और तीन सही है। भारतीय राष्ट्रपति के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्या कीजिए इन कथनों पर विचार कीजिए साहब। देखो साहब, राष्ट्रपति बनने की जो योग्यता है वो है अनुच्छेद अट्ठावन में। कौन से अनुच्छेद में? अनुच्छेद अट्ठावन में उम्मीदवार की योग्यताएं क्या है? अट्ठावन उम्मीदवार की योग्यताएं या अर्हताएं 1958, और उसमें ये योग्यता नहीं है। हमारे यहाँ भारत का जन्मजात नागरिक नहीं चाहिए, ठीक है। तो एक तो न्यूनतम आयु पूरी कर ले, एक तो ये सही है। उसे संसद का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखनी चाहिए। संसद का नहीं साहब, लोकसभा सदस्य, ठीक है। तो इसके आधार पर देखते हैं, सिर्फ दो सही है। क्या सही है सिर्फ? तो ये भी गलत है और ये भी गलत है, तो इसका उत्तर आएगा बी। क्या सही है उत्तर? तो बिल्कुल वीरेंद्र कुमार, प्रश्नों का स्तर बहुत बढ़िया है। ये वो प्रश्न है मित्रों जो आए हुए हैं एग्जाम में, इसलिए इसमें मैंने कुछ नहीं किया है, मैंने बस आपके सामने सेलेक्ट करके लेकर आया हूं कि अगर ये प्रश्न रिपीट हो गए तो अपने साथी जो तैयारी कर रहे हैं उनको इनका फायदा मिलना चाहिए। तो इसलिए इसका उत्तर क्या आएगा? उत्तर आएगा सिर्फ दो सही है। वैसे मैं योग्यता बता देता हूं, इसमें एक तो ये है भारत का नागरिक हो, ये शब्द यूज हुआ है, ना कि जन्मजात नागरिक। भारत का नागरिक हो, दूसरा इसमें लिखा हुआ है न्यूनतम आयु 35 वर्ष हो, न्यूनतम आयु क्या हो, 35 वर्ष हो। एक इसमें प्रावधान है लोकसभा सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता, योग्यता रखता हो और लाभ के पद पर न हो, लाभ के पद पर न हो। तो ये ध्यान रखने वाली बात है मित्रों, बाकी तो आप सब कर ही दोगे। ये योग्यताएं लिखी हुई हैं अनुच्छेद 58 में, तो ध्यान रखिएगा। तो अब देख लो कितने लोगों को गलत हुआ है। बिल्कुल बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 9, अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है। अब ये अनुच्छेद 71 की भाषा है, किसकी भाषा है? न, आर्टिकल 71 की भाषा है, अनुच्छेद 71 की भाषा है ये। अब बताओ आप, अनुच्छेद में बता ही रहा हूं, बताओ भाई। राम, रामकिशोर बिल्कुल तुम्हारा सही है। अच्छा, रेवत सिंह, वीरेंद्र कुमार, संतोष पूनिया, उर्मिला जाट, खुशी मीणा, कृष्णा गुजर, ऋषिकेश, जगदीश शर्मा, रेखा चांदा, वेद प्रकाश राव, पूनम, वीरेंद्र, डोली, धौलपुरिया, कुंवर सिंह गुजर, मुस्कान अंसारी, चंदा वर्मा, बहुत बढ़िया, नीलेश सेवक, परीक्षित गुजर, बहुत बढ़िया, गुड, बिमला कुमावत। उत्तर तो आ रहे हैं आप लोगों के, लेकिन ज्यादातर बच्चों ने जो दिया है वो आंसर सी दिया है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय को। बिल्कुल मैं आपको बता देता हूं, यदि राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद हो जाए तो मुकदमा एक ही जगह चलेगा, सर्वोच्च न्यायालय में। और मुकदमा जो दर्ज कराता है या तो राष्ट्रपति का होगा उम-, मतदाता, और राष्ट्रपति का मतदाता होता है निर्वाचित एमपी एमएलए, समझ गए, और या फिर होगा राष्ट्रपति का उम्मीदवार, यानी हर कोई व्यक्ति मुकदमा दर्ज नहीं करा सकता, राष्ट्रपति का उम्मीदवार या राष्ट्रपति का मतदाता। बिल्कुल लोकेश बागड़ी जी, बिल्कुल सही बात है, सही है। चलो जी, तो नौवें क्वेश्चन को उत्तर सी होगा। दसवां सवाल आपके सामने है, question number 10 in your phone. राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? आयु 35 वर्ष होनी चाहिए, जरूरी है भैया। लोकसभा से चुने जाने की योग्यता रखता हो, हम्म, बताओ, अभी मैंने योग्यताएं बताई हैं अनुच्छेद 58 में, क्या आवश्यक नहीं है? ये आया हुआ सवाल है, ये क्वेश्चन आएड़ा छह एग्जाम में आया हुआ है ये। जगदीश मीणा और जगदीश शर्मा दोनों आमने सामने जवाब दे रहे हैं। गुड, वेरी गुड।
हम्म जगदीश को हम प्यार से जग्गू कहते हैं। हाँ जी। अवनी कह रही है सर बी आएगा। अरे वेरी गुड, अरे मेरे लालो बहुत बढ़िया, अरे मेरे शेर शेरनी हो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पढ़ा लिखा योग्यता नहीं है, पढ़ा लिखा क्या नहीं है, योग्यता नहीं है, तो इसलिए उत्तर आएगा बी। न्यूनतम आयु पैंतीस साल चाहिए ही चाहिए, लोकसभा सदस्य चुने जाने की योग्यता चाहिए ही चाहिए, बस देश का नागरिक होना ही चाहिए। उत्तर आएगा वी। लगभग सब लोगों का सही है, एक दो बच्चों का थोड़ा सा गलती से सी हो गया है, वो बी लगाना चाह रहे थे लेकिन सी का बटन दब गया है, वो पास पास होते हैं ना। बहुत बढ़िया। उदयराज गुड इवनिंग, लेट हो गए बेटा उदयराज। हाँ वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, आपके फोन पर आ रहा है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, आपके फोन पर आ रहा है। गुड, वेरी गुड। बता दो फटाफट, बटन दबा दो। बिल्कुल बिल्कुल, रामकिशोर ज्ञानी जैल सिंह जी सबसे कम पढ़े हुए राष्ट्रपति थे, लेकिन शैक्षिक योग्यता नहीं है। बिल्कुल लोकेश बागड़ी, हाँ बिल्कुल हम कोशिश करते हैं पढ़ाने की, आप ऑफलाइन में पढ़कर गए हो, गुड। हाँ तो सही है बिमला कुमावत तुम्हारी बात, तो वही तो उत्तर है, वो योग्यता ही नहीं है। गुड, वेरी गुड। आप प्रश्नों को समझो और सही उत्तर दे रहे हो, गुड। नीले सेवक, चलो जी। एक सांसद अथवा विधानसभा का सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचित हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, परंतु अब ये देखो अनुच्छेद 59 की भाषा है ये, हमने इसको सेट हमने आपके सामने इसलिए रखा क्योंकि आया हुआ है, ये क्वेश्चन आएड़ा है। अब आप देख लो तो साहब चुनाव लड़ने से पूर्व उसे अपनी सदस्यता त्यागपत्र देना होगा। एक सांसद और विधानसभा का सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचित हो सकता है। अब देखते हैं, अपने निर्वाचन से छह माह के अंदर अपनी सदस्यता छोड़नी होगी, निर्वाचित होने के तुरंत उपरांत अपनी सदस्यता छोड़नी होगी। एक सांसद चुनाव लड़ सकता है परंतु विधानसभा का सदस्य नहीं। अब इनमें से कौन सी बात सही है?
बताओ। देखिए साहब, इसका उत्तर आएगा निर्वाचित होने के तुरंत उपरांत अपनी सदस्यता क्या होगी, छोड़नी होगी उसको साहब। सभी सदस्यताओं से उसे पद मुक्त करना पड़ेगा। ये 59 की भाषा है। ये भाषा कौन सा अनुच्छेद की है? अनुच्छेद 59 की भाषा है। इसका उत्तर क्या आएगा? सी आएगा। काफी बच्चों ने सी जवाब दिया है, काफी बच्चों ने सी उत्तर आएगा। बिल्कुल उदय राज, आपकी फर्स्ट क्लास है तो हर शनिवार को आता हूं बेटा मैं आपके फोन में, हर शनिवार को देखिए मुझको और अपनी तैयारी को मजबूती दीजिए। बिल्कुल, यदि पढ़ेगा नहीं इंडिया तो फिर कैसे बढ़ेगा इंडिया? पढ़िए और पढ़ाइए, मोबाइल फोन से काम चलाइए। भारत के राष्ट्रपति चुने जाते हैं। ये देखो, ये बहुत व्यवहारिक क्वेश्चन है मित्रों, और आए हुए क्वेश्चन है, तो इसलिए अपने को रिस्क तो लेनी नहीं है कि ये प्रश्न रिपीट हो गया तो रिपीट हो गया तो। अब फिर योग्यताओं में से देख लो, वो अनुच्छेद नहीं दे रहा है लेकिन है योग्यता का, जिसने अनुच्छेद अट्ठावन को याद कर लिया उसका उत्तर हो गया। हाँ बिल्कुल रेखा तुम्हारा सही था, ठीक है। सविता, डोली, उदयराज, देवीलाल आ गया। ओहो अच्छा, देवीलाल कह रहा है सर डी क्यों नहीं होगा? क्यों बेटा डी क्यों होगा इसमें? डी क्यों होगा? अनुच्छेद मैंने बताया ना 59 की भाषा है उसमें, डी क्यों होगा? चलो फटाफट जवाब दो। क्वेश्चन नंबर 12 ये रहा, भारत के राष्ट्रपति चुने जाते हैं। हाँ बताइए, ये है, अच्छा चुने जाते हैं केवल लोकसभा के सदस्य द्वारा, ये तो निर्वाचक मंडल हो गया अनुच्छेद 54, केवल राज्य विधानसभा और लोकसभा के सदस्यों द्वारा, राज्यसभा, लोकसभा और राज्यों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य द्वारा। यस डी अनुच्छेद कौन सा है ये? ये है अनुच्छेद 54, अनुच्छेद 54 है साहब। राष्ट्रपति का चुनाव ध्यान रखना गुप्त मतदान से होता है, ये अनुच्छेद 55 में लिख रही है। और निर्वाचन पद्धति कौन सी है? आनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति, एकल संक्रमणीय मत पद्धति ये है साहब, इससे चुनाव होता है। ये बात लिख रहा है अनुच्छेद 55 में, 55 में। चलो आगे बढ़ता हूं, बढ़ना ही पड़ेगा। भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में राज्य की विधानसभा के प्रत्येक निर्वाचित सदस्य के बीट वोटों की, देखो अभी आए हुए क्वेश्चन है। Narendra Kumar sir I have question, may I ask? Yes Narendra पूछो प्रश्न क्या है आपका। संगीता गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। लवली, दिविशा राम राम, लेट हो गए कोई दिक्कत नहीं, फोन में कभी लेट नहीं होते, जब चाहो जब खोलो पूरा देखो, कोई दिक्कत नहीं बेटा, जब जागो तभी तैयारी। पवन देखो मैं उम्मीद कर रहा था आप उत्तर दोगे। उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना रेखा चांदा का सही जवाब है, संतोष पटेल का सही जवाब है, पूनम राम सारण का सही जवाब है, उत्तर आएगा सी, उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना ये है। 2026 तक यही रहेगी। और अब आपको पता है 2021 के आंकड़े 22, 23, 24 में आएंगे, समझ रहे हो ना, फिर चेंज आएगा जनगणना में, उत्तर आएगा सी। तुम बड़ी बड़ी भाषा देख करके गड़बड़ हो जाते हो। तो राष्ट्रपति के चुनाव में जो विधानसभा के और सांसदों के जो मतमूल्य निकाले जाते हैं, ये मतमूल्य का तो सूत्र है, और क्या है ये? ये मतमूल्य है। और ये मतमूल्य कौन सी जनगणना के अनुसार है? ये मतमूल्य उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के अनुसार है, 1971। घबरा जाते हो बड़ी बड़ी भाषाओं को देख करके, घबराना नहीं। आपका पेपर है, आपका ही दिमाग है, आपका ही सिलेक्शन होगा और आपकी मेहनत है, इसलिए घबराने का नहीं, ठीक है। दिमाग लगा के काम करने का।
हाँ भवानी सहरा, हेमराज गुजर, गुड, बहुत बढ़िया। मुकेश अंसारी, जब केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 2002 में चुनावी सुधारों पर अध्यादेश में बिना किसी बदलाव को उसे राष्ट्रपति को वापस भेजा, तब राष्ट्रपति ने भारतीय संविधान कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत उसे अपनी सहमति दी थी? अध्यादेश शब्द यूज हुआ है इसमें, समझ गए बच्चे? ये रहा, गुड, 123, बहुत बढ़िया। अध्यादेश की शक्ति, अध्यादेश प्रख्यापन शक्ति, प्रख्यापन शक्ति है अनुच्छेद 123 में राष्ट्रपति के पास में। ठीक है, तो ये इस तरीके से भी प्रश्न आ जाते हैं मित्रों। प्रश्न संख्या 15, ये रहा। यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए और कोई उपराष्ट्रपति भी ना हो, तब निम्न में से कौन कार्यवाहक राष्ट्रपति होगा? सीधा सीधा ही कह दिया इसने तो। ये लो साहब, सीधा सीधा ही। लोकेश, भवानी, गुड, लवली सिंह, जय Hind. Narendra Kumar sir, my aim is different from second grade but just try second grade के चांस। बेटा मैं इसमें समझ नहीं पा रहा हूँ, स्क्रीन जल्दी जल्दी चल रही, काफी बच्चे। मनीषा मीणा, बिल्कुल good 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 good. सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, बिल्कुल सही जवाब, सही जवाब है साहब, बिल्कुल। बिमला सही जवाब दिया है तुमने। लोकेश बागड़ी बिल्कुल सही, फैज मोहम्मद का भी सही है, ममता यादव का भी सही है, लक्ष्मी भोरीवाल का भी सही है, चंदू आसीवाल बेटा कहाँ गलत कर गए तुम। चलो जी, प्रश्न संख्या सोलह, सोलह देखिएगा। रामदयाल मीणा प्रणाम, खुश रहो रामदयाल, दूर से खुश रहो।
हाँ आरपीएससी में आ जाएगी जिस दिन आ जाएगी। हाँ बिल्कुल, भर्ती का क्या है, ये तो आनी है आज या कल। तीन से चार महीने का टाइम मिलता है, भर्ती आ जाती है, इसलिए ये अच्छा मौका है, पढ़ो और अपनी मेहनत को सीधे रिजल्ट में बदलो। भारत के राष्ट्रपति संबंध निम्नलिखित कथनों में कौन सा एक सही नहीं है? सही नहीं है वो देखना है। देखो, संसद का एक भाग है क्या? वह दोनों सदनों में चर्चा में भाग लेता है क्या? वह प्रत्येक वर्ष दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करता है क्या? वह किन्हीं परिस्थिति में अध्यादेश लागू कर सकता है क्या? देखो, डिसीजन राइट है बेटा नरेंद्र तेरा। इसका उत्तर आएगा वह दोनों सदनों में चर्चा में भाग नहीं लेता, भी आएगा। अनुच्छेद 79 में संसद है और संसद में तीनों अंग हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा। तो प्रत्येक वर्ष दोनों सदनों में विशेष अभिभाषण होता है, अनुच्छेद सत्या सत्यासी की भाषा है और अध्यादेश जारी कर सकता है, अनुच्छेद 123 की भाषा है। इसलिए इसका उत्तर क्या है? बी आएगा। उत्तर क्या आएगा? अरे इसका उत्तर तो बी आएगा बेटा, सोलह में का। नंदनी यादव तो डी कह रही है, ये मुस्कान डी कह रही है, ये क्या हो गया यार बच्चों? चंदू आसीवाल भी डी कह रहा है, लक्ष्मी बरोडीवाल, हाँ you are at wrong side, गलत ड्राइव मत करो। समझ गए कि नहीं समझे? राजमीना मंजू की सिस्टर गुड इवनिंग। अब आइयो, आइयो तो पढ़ लो, आइयो तो पढ़ लो। हाँ, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। अब देख लो, अब इसको भी गलत करोगे के सत्रह पे है, सत्रह सेवनटीन। हरिराम मीना न्यू बैच कब से है? कल सेमिनार है बेटा, concept में सेमिनार नौ बजे से है, निशुल्क है, ट्रायल क्लास लो और मंडे से नए बैच में बैठो। रामदयाल मीना आज ही लिया है, हाँ तो नया बैच है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। इवनिंग में नया बैच लॉन्च किया है, फ्रेश बैच बिल्कुल।
आनुपातिक मत प्रणाली, एकल संक्रमण मत प्रणाली, प्रत्यक्ष निर्वाचन, खुला बैलेट। देखो कंफ्यूजन मत होना। एकल संक्रमणी मत पद्धति, बी आएगा, B B B B B B. हाँ, इसमें तो सीधा सीधा सा है, अनुच्छेद पचपन की भाषा है। अब ये प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए। अगर ये प्रश्न गलत है ना, फिर ये सोचने का विषय है, तो मैं तैयारी करनी पड़ेगी गंभीरता से। ये गलत नहीं होना चाहिए। बताओ बताओ। हाँ खुशी तुम्हारा सही है, ये गलत नहीं होना चाहिए जी। और ये गलत हो रहा है तो इसका मतलब सोचने का विषय, तैयारी करनी पड़ेगी और जीरो से तैयारी करो फिर। हाँ, सरकार का दायित्व, दायित्व कहते हैं ड्यूटी को, और ड्यूटी का मतलब होता है केंद्र सरकार का कर्तव्य। कर्तव्य कौन सा अनुच्छेद में बताओ? संघ सरकार का कर्तव्य, ड्यूटी। हाँ बोलो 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 बोलो, ए है, ए है, ए। केंद्र सरकार का कर्तव्य है कि राज्य की बाह्य आक्रमण आंतरिक अशांति से रक्षा करे और राज्य की रक्षा के लिए राष्ट्रपति शासन भी लगाया जा सकता है, उस राज्य में आपातकाल भी लगाया जा सकता है। तो ये अनुच्छेद 355 में भी आपातकाल लग सकता है राष्ट्रपति शासन, 356 में भी लग सकता है, और छप्पन का उल्टा होता है 365। साल में 365 दिन होते हैं। इन तीनों आधारों पर राज्य में आपातकाल लगा सकता है राष्ट्रपति। अशोक डिंगोलिया जी, हमारी क्लास ऑफलाइन चल रही है लगातार, लेकिन हम आठ दिन में एक दिन आते हैं बेटा, इसलिए हम ऑब्जेक्टिव सवाल लेकर आते हैं। आप जो कह रहे हो उसमें क्या एक टीचर की रेगुलर क्लास चाहिए बेटा, ये है। मैं उम्मीद करता हूँ आप मेरी बात समझ गए होंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर रोज़ अलग-अलग टीचर के आ, क्लास लगती है स्टूडियो से ना, इसलिए।
हाँ भवानी सेहरा, आप आर एस में सेलेक्ट हुए, आपके लिए बधाई हो, हार्दिक शुभकामनाएं हमारी तरफ से, डिजिटल ही आशीर्वाद है। राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा को स्वीकृति संसद के समक्ष रखा जाना आवश्यक है। ये दो, ये देख लो, राष्ट्रीय आपातकाल कौन सा अनुच्छेद में लगता है, पहले तो देखो अनुच्छेद तीन सौ बावन की भाषा है ये। अब बताइए, हम्म, तीस दिन के भीतर एक माह में, और अगर ये तीन सौ छप्पन होता ना तो तीन सौ छप्पन में दो माह और तीन सौ साठ में वित्तीय आपातकाल है उसमें भी दो माह, लेकिन तीन सौ बावन है युद्ध, बाहरी आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह होने पर, इसलिए उत्तर आएगा एक माह। एक महीने के भीतर अगर संसद के दोनों सदन विशेष बहुमत से पास कर देंगे तो फिर छह माह रहेगा। ठीक है, तो फिर कितना होगा, छह माह। भारत में वित्तीय आपातकाल घोषणा आज तक कितनी बार की गई है, ये भी सवाल आता है एग्जाम में, देख लो। हम्म, गुड, बहुत बढ़िया। तो आप जो तैयारी कर रहे हो, जो जवाब दे रहे हैं ना, यही आप में कॉन्फिडेंस से बताएंगे कि आपने कितनी तैयारी मजबूती से की है, और अगर कोई मान लीजिए थोड़ी बहुत कमी है तो उसे हम कैसे दूर करें, ये आपको सोचने पर आ, या आपको निर्णय लेने पर ये आपको क्या है मदद करेगी, सहायता करेगा। अगर कोई सवाल आप गलत हो रहा है तो किस वजह से हो रहा है, प्रश्न को गलत पढ़ा है क्या, या मैटर याद नहीं था क्या, हमने रिवीजन नहीं किया है क्या, या हमारे पास विषय वस्तु उपलब्ध नहीं थी क्या, तो ये सोचो और तुरंत निर्णय लो और तैयारी करो, हर हालत में नौकरी लगो। ऐसा स्वर्णिम भविष्य कभी नहीं आएगा। इकतीस हजार पाँच सौ वैकेंसी 3rd Grade में है, लगभग दस हजार वैकेंसी 2nd Grade में है, लगभग छह हजार वैकेंसी 1st Grade में है। कभी नहीं आएगा ऐसा गोल्डन चांस, इसलिए तैयारी करने का, डरने का नहीं, तैयारी करने का। ठीक है, प्रश्न संख्या 21, 21 रुपए का तो शगुन भी अच्छा होता है, फिर ये सवाल गलत कैसे हो जाएगा? ये तो होना ही नहीं चाहिए गलत। बिल्कुल अशोक डिंगोलिया, मैं तुम्हारी बात समझ रहा हूं बेटा, इसके लिए तुम्हें पढ़ना पड़ेगा। बिल्कुल सही बात है। निम्नलिखित में से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति करता है? ये तो गलत ही नहीं हो सकता। अगर ये प्रश्न किसी का गलत हो जाए तो हमसे आप 500 रुपये नाम ले जाना, लेकिन अरे वाह, किसी गलत ही नहीं हुआ, अब हम पैसे देकर क्या करेंगे? इसका उत्तर डी सही है। बहुत बढ़िया, गुड, बहुत शानदार परफॉर्मेंस है आपकी। ये परफॉर्मेंस देखने के लिए तो हम यहां पर खड़े हैं, सबका उत्तर सही आ गया, यही तो बात है, और क्या बात है। राष्ट्रपति 5 वर्ष तक अपने पद पर रहता है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न बहुत आते हैं एग्जाम में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, ऐसे प्रश्न बहुत आते हैं एग्जाम में। संजना, हम सब समझते हैं। हम्म, वो उसको क्या 501 रुपये ही चाहिए थे। Good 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 good. अब देखो संतोष पटेल, बिल्कुल आपके प्रश्न का उचित उत्तर दिया जाएगा। देख लीजिए, ये ऐसा सवाल है, इसमें बच्चे कंफ्यूज होते ही होते हैं। और ये है अपने पद ग्रहण से 5 वर्ष। बहुत बढ़िया, जगदीश शर्मा का मैं तब से देख रहा हूं, ये सवाल बिल्कुल शानदार हिट किया है जगदीश ने, जग्गू ने, बिल्कुल संजना ने भी किया है, विकास ने भी किया है, राज ने भी किया है, हेमराज ने, ओहो हेमराज, महेंद्र सिंह का सही है, प्रियंका ने सही किया है, अंशु ने सही किया है, गजेंद्र कुमार माली ने सही किया है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल शानदार सी उत्तर। कुछ लोग क्या करते थे, निर्वाचन, निर्वाचन नहीं, निर्वाचन के बाद तो शपथ और शपथ के बाद पदग्रहण, ये क्रम है। सबसे पहले निर्वाचन होगा, फिर शपथ होगी, फिर पदग्रहण होगा। ठीक है, गुड, बहुत बढ़िया। 23, कथन, अपने कार्यकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति के विरुद्ध किसी भी न्यायालय में मुकदमा नहीं चलाया जा सकता, ये तो कथन है। कारण राष्ट्रपति पर संविधान के ऊपर होता है। अब बताओ इनमें से कौन सा कथन सही है। ऐसे प्रश्न भी एग्जाम में आ जाते हैं, हालांकि मैंने ऐसे कम रखे हैं, पर एक आध दो प्रश्न तो रखने ही पड़ते हैं, क्योंकि आजकल ये भी ट्रेंड चल रहा है, 2nd grade 1st grade में ऐसे क्वेश्चन आते हैं। हाँ जम्मन मीणा तुम्हारा सही है, जम्मा मीणा सही है, बिल्कुल सही बात है। देखो ये जो भाषा है ना, ये कथन, ये अनुच्छेद 361 की भाषा है, 361, ये तो सही है, और ये कारण है गलत। तो बताओ कथन और कारण दोनों सही है क्या? नहीं, कथन कारण दोनों सही परंतु कारण को स्पष्ट नहीं करता, ये भी गलत। कथन सही है परंतु कारण गलत है। उत्तर सी आएगा, सही है, सबका सही है। गुड, पी के जोनवाल गुड, दीपबाला का भी सही है, बहुत बढ़िया, good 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 good, very good. Question number 24, 24, Bharat के राष्ट्रपति को यह अधिकार नहीं प्राप्त है कि वह, अब देखो इसको गलत मत कर देना, बिल्कुल अशोक डिंगोलिया सही हो तुम। 24वां प्रश्न, वह क्षमादान करे, ये अनुच्छेद 72 की भाषा है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए, ये अनुच्छेद 124 की भाषा है। आपातकाल की घोषणा करे, ये तीन सौ बावन छप्पन साठ की भाषा है। अध्यादेश जारी करे, 123 की भाषा है। देखो वैसे इसके हिसाब से तो क्या है, उत्तर आएगा बी, इसका उत्तर आएगा बी। हालांकि इसमें ये चारों ही ऑप्शन सही हैं, चारों ही ऑप्शन सही हैं, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को भी राष्ट्रपति हटाता है। इसको बोनस में दे दो, ये बोनस में जाएगा। ये क्वेश्चन ऑप्शन चारों सही है, इसके बोनस दे दो इसको।
इस पर बोनस जाएगा, चारों सही हैं। पच्चीसवां प्रश्न देख लो रे बच्चों, प्रश्न थोड़ा बड़ा है रे और पच्चीसवां लास्ट है ना, तो यार ये तो बच्चों मामला थोड़ा सा आप ढंग से पढ़ लो। वित्तीय आपातकाल का एक बार पढ़ लो पहले। हाँ बिल्कुल संजना सभी सही हैं। भारत के संविधान का अनुच्छेद 360 के अधीन वित्तीय आपात से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, वित्तीय आपात की घोषणा दो मास की समाप्ति पर प्रवर्तन में नहीं रहेगी, क्योंकि आए हुए प्रश्न है, प्रवर्तन में नहीं रहेगी यदि उस अवधि की समाप्ति से पहले संसद के दोनों सदनों के संकल्प द्वारा उसका अनुमोदन नहीं कर दिया जाता है तो, तो दो महीने तक तो रहेगी ना, तो ये तो सही है। अब दूसरा देख लो, दोनों को पढ़ लो और फिर उत्तर देना है आपको। अब इसमें ऑप्शन देखते हैं, इन कथनों पर विचार करो, कर लो विचार। इसका उत्तर है देखो, ये उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय, इनके वेतन भत्तों में भी क्या कर सकता है, कटौती कर देता है। आते हैं, आते हैं, इसमें आता नहीं आते हैं, इसलिए इसका उत्तर केवल एक सही है, ए उत्तर आएगा, इसका केवल ए उत्तर आएगा। ये देख लो। तो ये दोस्तों आपके क्वेश्चन हो गए 25 की 25 हो। अब मेरे को फटाफट कमेंट में जवाब दो, कितने सही हैं तुम्हारे, फटाफट जवाब दो, फटाफट। आज आपकी क्लास बहुत शानदार हुई है, राष्ट्रपति बहुत बड़ा टॉपिक होता है, फिर भी मैंने कुछ क्वेश्चंस रेंडमली लिए हैं जो पिछले एग्जाम में आए हैं। और ये वित्तीय आपातकाल को लेकर कह रहा है बिमला, वित्तीय आपातकाल में देखो उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन भत्ते भी कटौती की हो सकती है, और इसमें आता है नहीं कर, नहीं हो सकती, बल्कि हो सकती है, तो नहीं शब्द गलत है इस वजह से। चलो फटाफट मेरे को जवाब दो, कितने को उत्तर सही आए, फटाफट कमेंट में जवाब दो, 25 में से कितने सही हैं। गुड। पी के चौधरी कह रहा है सर मेरे 18 सही हैं। गुड गुड। बिमला ये प्रश्न ये कह रहा है वित्तीय आपातकाल जब लगता है तो देखो सही सत्य तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों के भी वेतन भत्तों में कटौती होती है, लेकिन ये कह रहा है उनके जजों के वेतन भत्तों में कपोट कटौती नहीं हो सकती, इसलिए ये कथन गलत है। जगदीश शर्मा कह रहा है 20 के लगभग सही है, वेरी गुड, शाबाश, हमें तुमसे यही उम्मीद थी। जग्गू के 20 सही हैं।
REET का भूखा शेर उछल कूद कर प्रणाम करूं सर जी, डिजिटली खुश रहो बेटा। जम्मा मीणा के पंद्रह में से तेरह सही है, बहुत बढ़िया। REET का भूखा शेर बीस सही लेकर बैठा हुआ है, पच्चीस में से बीस। वेद प्रकाश राव कह रहा है बाईस, बहुत बढ़िया। मैं आप लोगों को पुरस्कार में डिजिटली पेन प्रस्तुत करता हूं, आप इस पुरस्कार को स्वीकार करें। जो फर्स्ट तीन रैंक वाले बच्चों को मैं पेन देता हूं। इसी के साथ शुभरात्रि, good night, thank you very much, धन्यवाद।